Samsung Galaxy M series के नए phone Samsung Galaxy M14 5G को कुछ दिन पहले ही भारत में लॉन्च किया है। गैलेक्सी M14 5G में 50 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। इसके अलावा इसमें 6000 mAh की बड़ी बैटरी है, जिसे लेकर दो दिनों के बैकअप का दावा किया गया है। गैलेक्सी M14 5G को भारत में 5 नैनोमीटर एक्सीनोस 1330 प्रोसेसर और 6 जीबी रैम के साथ 128 जीबी स्टोरेज में पेश किया गया है। Samsung Galaxy M14 5G के 4 जीबी रैम के साथ 128 जीबी स्टोरेज की कीमत तेरह हज़ार चार सौ नब्बे रुपये और 6 जीबी रैम के साथ 128 जीबी स्टोरेज की कीमत चौदह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये रखी गई है। गैलेक्सी M14 5G में 6.6 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है। हालाँकि यह एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, लेकिन कलर्स पंची है। डिस्प्ले का रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज है और इस पर गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है। डिस्प्ले के साथ थोड़ा बेजल भी मिलता है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस अच्छी है। डिस्प्ले गेमिंग और वीडियो देखने में परेशान नहीं करता है। सोशल मीडिया स्क्रॉलिंग के दौरान भी स्क्रीन पर कोई ग्लिच नहीं आता है। सीधी धूप में थोड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि डिस्प्ले की पीक ब्राइटनेस महज 419 है। इसे वाइड लाइन L1 का सपोर्ट मिला है तो आप नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम के एचडी वीडियो आराम से देख सकते हैं। डेली यूज में स्क्रीन को लेकर कोई समस्या नहीं है। Samsung Galaxy M14 5G के साथ Exynos 1330 प्रोसेसर मिलता है। सोशल मीडिया, वीडियो देखने और हल्के गेमिंग में कोई परेशानी नहीं होती है। डेली यूज में फ़ोन गर्म नहीं होता है। ये हैवी गेमिंग के लिए फ़ोन नहीं है। गैलेक्सी M14 में Android 13 आधारित वन you आई 5.1 मिलता है। अगले चार साल तक फ़ोन को सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा। फ़ोन के साथ कई सारे ब्लॉटवेयर मिलते हैं। फ़ोन 128 जीबी स्टोरेज के साथ 4 जीबी और 6 जीबी रैम ऑप्शन मिलता है। फ़ोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, जिसकी स्पीड अच्छी है। गैलेक्सी M14 5G में तीन रियर कैमरे मिलते हैं, जिनमें प्राइमरी लेंस 50 मेगापिक्सल का है, जिसका अपर्चर f1.8 है। अन्य दो लेंस दो दो मेगापिक्सल के हैं। फ्रंट में 13 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, जिसका अपर्चर f2.0 है। Samsung Galaxy M14 5G में NSA और SA 5G दोनों नेटवर्क का सपोर्ट मिलता है। इस पर आप एयरटेल और जियो दोनों नेटवर्क पर 5G इस्तेमाल कर सकते हैं। सैमसंग ने अपने इस फोन के साथ चार्जर नहीं दिया है तो आपको अलग से ही चार्जर खरीदना होगा। इसके साथ 25 वॉट तक की चार्जिंग का ही सपोर्ट है।
पावर अप करता है इसकी हैवी बैटरी।